आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। बात करेंगे हम दोस्तों operation thunder की। देखो यार, ये बहुत इस तरीके के ऑपरेशन तो यार मुझे तो पर्सनली, मैं एक एनवायरमेंटोलॉजिस्ट हूँ, एक ह्यूमैनिस्ट हूँ, तो मुझे तो अच्छा लगता है कि इस तरीके के ऑपरेशंस कंडक्ट करवाए जा रहे हैं। इस लेक्चर को हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। देखिए, जो भी मैं लेक्चर करता हूँ आपको पता है, तो थोड़ा स्लो जाता हूँ। स्लो जाने का मेरा कारण ये है क्योंकि कुछ बच्चों ने मुझे बोला सर आप बहुत तेज तेज बोलते हैं, समझ ही नहीं आता है। तो ठीक है, मैं आराम आराम से पढ़ा रहा हूं आपको। दूसरी चीज ये है कि जब भी मैं कोई लेक्चर लेता हूं उसमें कुछ इंपॉर्टेंट होता है वो हमेशा आपको समझा देता हूं। डेटा की थोड़ी सी मैं ये बात मानता हूं कि उस तरीके से मैं डेटा को ऑर्गेनाइज नहीं कर पाता हूं, बट, uh, operation thunder की बात करें तो सबसे पहले हम न्यूज क्या है वो देखेंगे, उसके बाद इंटरपोल के बारे में जानेंगे, तो इंपॉर्टेंट रहेगा। UPSC के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं, StudyIQ का ऐप डाउनलोड करें, ईएमआई अवेलेबल है, वैसे तो ईएमआई सालों साल अवेलेबल है, 30 नवंबर तक नो कॉस्ट ईएमआई है, इसीलिए अगर आप कोर्स लेना चाहते हैं तो ये बेस्ट टाइम है। 8 से 10 बजे तक रात में मैं क्वेरीज आंसर करता हूं। तो इंडिया के कस्टम डिपार्टमेंट ने 18 ton shipment of red sandalwood जो कि यूएई जा रहा था, operation thunder जो लॉन्च किया गया इसके तहत पकड़ लिया है। इंटरपोल और वर्ल्ड कस्टम्स ऑर्गेनाइजेशन काम कर रही है साथ में। 103 लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज, 103 देशों की लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज इस operation thunder में लगी हुई हैं। 14 सितंबर से लेकर 11 अक्टूबर तक ऑपरेशन अगेंस्ट एनवायरमेंटल क्राइम यह लॉन्च किया गया। अब हम इस न्यूज को थोड़ा सा एक्सपैंड करते हैं, क्या क्या इसमें मिला है। सबसे पहले तो देखिए एनवायरमेंटल क्राइम, एनवायरमेंटल क्राइम क्या होते हैं? एनवायरमेंटल क्राइम मतलब जानवरों की तस्करी करना, वो एनवायरमेंटल क्राइम में आ जाएगा। ऐसी स्पीशी, वल्नरेबल स्पीशीज जो एक्सटिंक्ट होने के कगार पे हैं, उसकी तस्करी करना, वो एनवायरमेंटल क्राइम में आ जाएगा। पेड़ों को जबरदस्ती काटना, इलीगली काटना, साथ ही साथ कुछ पेड़ों के जो पेड़ होते हैं उनकी लकड़ियां बड़ी ठोस होती हैं, ठीक है, SANDALWOOD, शीशम हो गया, जैसे यहाँ पे रेड SANDALWOOD की बात हुई है, ये बड़े क्या कहते हैं कि SANDALWOOD तो चंदन हो गया ना, तो बड़े इंपॉर्टेंट, चंदन तो बहुत ही इंपॉर्टेंट, बड़े महंगे पेड़ होते हैं उसके, तो उसकी तस्करी करना। भाई तस्करी क्यों करते हैं आप समझ रहे हो? देखो सिंपल सी बात है, जैसे सोने की तस्करी होती है, अभी मैंने लेक्चर लिया था ना, सोने का भी बड़ा कारोबार वो दूसरे रास्ते से भी आता है, पीछे के रास्ते से, टैक्स बहुत लगता है, एक तो टैक्स बचाने के लिए होता है ये। दूसरी चीज ये होती है कि भाई ऐसे महंगा मिलेगा चंदन, ऐसे महंगा मिलेगा, क्या करो, चंदन की कालाबाजारी करो। अब कालाबाजारी जब तक कोई अंदर का इन्वॉल्व नहीं होगा तब तक हो नहीं सकती। कालाबाजारी का मतलब क्या है? आप डायरेक्ट सरकार का उस पर कंट्रोल नहीं है। मान लीजिए चंदन आपको सौ रुपए बाजार में मिल रहा है, तो वही कालाबाजारी से कोई भी वो, लेकिन सरकार की ऑथराइजेशन नहीं होगा उस पर, वो कोई ऐसा इंसान जो इसमें इन्वॉल्व है आपको अस्सी या सत्तर रुपए में दे देगा। मैं एक एग्जांपल बता रहा हूं, यही होता है, इलीगल तरीके से कम दाम में बेचो। अब यह बड़ा बढ़ता क्योंकि लोग खरीदते हैं भाई, लोगों को उस वही प्रोडक्ट उनको कम दाम में मिल रहा है, भले इलीगल हो, तो वो क्यों उतना महंगा खरीदे। अब वैसे तो ये कानूनी गलत है, और जिस दिन बेटा लपेटे में आओगे उस दिन गए काम से, ऐसा होता है। तो operation thunder एनवायरमेंटल क्राइम्स के लिए, और बहुत बढ़िया ये एक देखिए पूरा पूरी दुनिया इसमें साथ में आई है। अगर इस तरीके के ऑपरेशंस में सारी इंफोर्समेंट एजेंसीज शामिल हैं, मजा आ जाती है, क्राइम हो ही नहीं सकता। अब खुद सोचिए, हमारे यहाँ नीरव मोदी, ये विजय माल्या, ये सब यहां पे जो घपला करके बाहर सेटल हो गए। अब अगर सारी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी साथ में आ जाए तो क्या आपको लगता है क्राइम होगा? मान लीजिए जैसे इसमें हुआ, ये यूएई जाना था, इंटरपोल के पास खबर थी, उसने भारत की एनफोर्समेंट एजेंसी को खबर दे दी। जिस भी देश में एनवायरमेंटल क्राइम हो रहा है वहां की लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी को पता होगा, सीधा फोन करेगी वो आपके देश में आना है, कोऑर्डिनेट कोऑर्डिनेट करके ये प्रोग्राम किया जाएगा और खत्म, फिर खेल ही खत्म, फिर तो सब इलीगल ट्रेड ही बंद हो जाएगा। कितना बढ़िया ये देखिए, इसीलिए मैं बोल रहा हूं ना, इस तरीके के प्रोग्राम्स की हद बहुत ज्यादा जरूरत है। तो 18 टन रेड sandalwood कार्गो को सीज कर लिया, ऐसा है इंडिया कस्टम्स ने, और ये यूएई को जाना था, भारत से ये जो रेड sandalwood है ये यूएई जाना था और सब पकड़ लिया। तो ये कस्टम क्रॉस बॉर्डर ऑपरेशन था, और ये 11 अक्टूबर को, देखिए एक महीना, 14 सितंबर से लेकर 11 अक्टूबर तक पूरा एक महीना चला है। आप देख सकते हैं ना, इसमें पेशेंस की बहुत ज्यादा जरूरत होती है। अब वैसे ये जो operation thunder है ये है क्या? प्री आइडेंटिफाइड रूट्स, एक लिस्ट बनाई जाती है हर एक, जैसे रेड sandalwood है, यूएई जाने का इसका एक रास्ता होगा ना, ऐसा तो है नहीं टेलीपोर्टेशन हो जाएगा, गायब हुए सीधा वहीं पहुंच गए, ऐसा तो होगा नहीं, मिस्टर इंडिया तो है नहीं हम लोग। तो प्री आइडेंटिफाइड रूट्स हैं, हॉटस्पॉट्स है, जहां से होके जाएंगे उसकी लिस्ट होती है, कहीं ना कहीं से तो जाओगे ही ना। अब जैसे सोना की बात कर लेते हैं, सोना अगर अरब से आ रहा है या हीरे की बात कर लेते हैं, अगर मान लो अफ्रीका से हीरा यूएई के थ्रू भारत में आ रहा है, प्लेन से आएगा तो कस्टम डिपार्टमेंट वाले पकड़ लेंगे, तो दूसरे रूट से आते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं से तो आते हैं, ट्रेन या रोड रोड रूट से आते हैं, तो उनको पहले से आइडेंटिफाई कर लो कि इस रूट पे बेटा कुछ ना कुछ गड़बड़ जाएगा, वहां पे ही रेड मारो और अच्छा खासा अमाउंट सीज कर लो। वाइल्ड लाइफ और फॉरेस्ट्री प्रोडक्ट जो हैं, आप देख सकते हैं कि 2020 में जब से इसको लॉन्च किया गया है 2000 से ज्यादा वाइल्ड लाइफ और फॉरेस्ट्री प्रोडक्ट्स को सीज किया गया है। अभी तक 699 ऑफेंडर्स जो हैं इनको एप्रीहेंड किया गया है। ये जो ऑपरेशन है ये इंटरपोल और वर्ल्ड कस्टम्स ऑर्गेनाइजेशन, जिसमें 103 देशों की लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी शामिल हैं, इन्होंने मिलके इस ऑपरेशन को अंजाम दिया है। तो पहले तो आप इंटरपोल को समझो कि इंटरपोल है क्या। देखो, इंटरपोल का अगर हम फुल फॉर्म देखें तो यह है इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन। तो एक तरीके से ये इंटरनेशनल पुलिस है जो साइबर क्रिमिनल्स को पकड़ती है, जो बहुत, जैसे अभी कोविड नाइनटीन में क्या हुआ कि बहुत सारे साइबर क्रिमिनल्स मेजर हॉस्पिटल्स को टारगेट कर रहे थे। इन सबके लिए ना, ये जो क्रिमिनल्स होते हैं साइबर वाले, और इन सबके लिए कोविड नाइनटीन एक अपॉर्चुनिटी है। इलीगल काम बहुत होंगे, हॉस्पिटल में ज्यादा एडमिशंस होंगे पेशेंट्स के, उनको टारगेट करो, सारा डेटा निकाल लो। डेटा नहीं निकालो, एक रैंसमवेयर छोड़ दो, मतलब पूरे कंप्यूटर को हैक कर लिया एक हॉस्पिटल के, मान लीजिए हॉस्पिटल में बहुत सारे पेशेंट आ रहे हैं, पूरे सिस्टम को हैक कर लिया, वापस रिकवरी के लिए आप उनको पैसे दो, तभी वो आपका अकाउंट रिकवर हो जाएगा, हो पाएगा। इसको कहते हैं रैंसमवेयर, फिरौती मांगते हैं लोग। तो इंटरपोल की बात करें, इसमें एक सौ चौरानवे मेंबर हैं। Interpol is a 194 member intergovernmental organisation. इसका जो हेडक्वार्टर है, चलो मुझे आप बताओ, मैं आपको एक हिंट देता हूं, इसका हेडक्वार्टर कहां पे है। इसका हेडक्वार्टर फ्रांस में है। अब फ्रांस के कौन से शहर में है ये आपको मुझे बताना है। एक और हिंट दे दे रहा हूं, नहीं नहीं दूंगा, जाओ पहले बताओ मुझे जाके हेडक्वार्टर कहां पे, नहीं दूंगा मैं। तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो फ्रांस में है और इसको 1923 में, 1923 में बनाया गया था। ये इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस है, ठीक है। जैसे हमारे यहां इस पुलिस स्टेट सब्जेक्ट है तो स्टेट की पुलिस देखेगी, लेकिन ये इंटरनेशनल पुलिस है, इंटरनेशनल क्राइम को देखेगी। भारत ने इसको कब ज्वाइन किया था? आजादी के बाद 1949। और भारत इंटरपोल का ओल्डेस्ट मेंबर है। ऑब्जेक्टिव क्या है इंटरपोल के? सबसे पहले तो टेररिज्म को काउंटर करो, साइबर क्रिमिनल्स को काउंटर करो, बॉर्डर इंटीग्रिटी बनी रहे, वल्नरेबल कम्युनिटीज जो हैं उसको प्रोटेक्ट करो, और operation thunder के तहत एनवायरमेंटल सिक्योरिटी को भी सपोर्ट करो, और ग्लोबल इंटीग्रिटी, क्राइम नहीं होगा तो हर कोई साथ में आएगा, ग्लोबल इंटीग्रिटी को प्रमोट करो, ठीक है। इंटरपोल की जनरल असेंबली है जो कि इसकी सुप्रीम गवर्निंग बॉडी है। हर कंट्री का एक रिप्रेजेंटेटिव होता है जनरल असेंबली में, जैसे यूनाइटेड नेशंस की जनरल असेंबली, जनरल मतलब क्या, जनरल असेंबली मतलब हर कोई जो भी इसका मेंबर है वो इसमें आके पार्ट ले। आठ तरीके के इंटरपोल नोटिस देती है। इसमें सबसे खतरनाक होता है, चलो नीचे से शुरू करते हैं, ठीक है।
इसमें होता है एक पर्पल नोटिस जो सबसे नीचे आता है। पर्पल नोटिस की बात करें तो ये इंफॉर्मेशन देता है कि जो मॉडस ऑपरेंडी है, किस तरीके से ये लोग काम कर रहे हैं, प्रोसीजर्स क्या हैं और कैसे ये जो टेररिज्म है या जैसे इसमें जो एनवायरमेंटल क्राइम हुआ है, इसके पीछे भी एक बाकायदा ऑर्गेनाइजेशन होगी, इसको ऑर्गेनाइज्ड क्राइम के अंदर डालेंगे ना हम कि क्राइम भी ऑर्गेनाइज्ड है, इसके पीछे भी, इस क्राइम के पीछे भी कोई ना कोई ऑर्गेनाइजेशन काम कर रही होगी, तो उसके प्रोसीजर को समझो। फिर आता है आपका ऑरेंज नोटिस। ऑरेंज नोटिस की बात करें तो कोई भी पर्सन या ऑब्जेक्ट उसको वार्न करो। फिर आता है आपका ब्लैक नोटिस। अब इसमें इंफॉर्मेशन चाहिए, जैसे कहीं पे कोई क्राइम हुआ, अब हमको नहीं, क्राइम वाले को तो पता है किसने किया, हमको नहीं पता कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन से आता है, पुलिस में उसका कोई रिकॉर्ड नहीं, तो वो अनआइडेंटिफाइड बॉडीज में आ गया। बहुत सारी ऐसी बॉडीज काम कर रही है, तो ये इनको, इनकी इंफॉर्मेशन लेने के लिए ब्लैक नोटिस जारी करती है इंटरपोल। फिर आता है आपका येलो नोटिस। येलो नोटिस की बात करें तो येलो नोटिस जैसे मान लो कि कोई पर्सन मिसिंग है, उसको लोकेट करने के लिए येलो नोटिस जारी किया जाता है। फिर आता है आपका ग्रीन नोटिस। ग्रीन नोटिस जैसे कोई इंसान उस बहुत बड़ा क्रिमिनल है और वो क्रिमिनल एक्टिविटीज करने जा रहा है या कर चुका है, तो उसको वार्न करने के लिए इसकी क्रिमिनल एक्टिविटीज ना हो। जैसे दाऊद इब्राहिम, मान लो भारत में वो बम ब्लास्ट करने जा रहा है, भारत में क्यों करेगा वो, अब तो खैर उसकी औकात ही इतनी नहीं है, भारत में क्यों करेगा, कहीं पे भी बम ब्लास्ट करने जा रहा है, तो उसकी वो एक्टिविटी को पहले से ही, मतलब देशों को उसको रोकने के लिए वार्न कर देना। फिर आता है आपका ब्लू नोटिस। ब्लू नोटिस मैं भूल गया हूं <laughs> सच बताऊं तो ब्लू नोटिस क्यों इश्यू किया जाता है। और लास्ट में आपका आता है रेड नोटिस। रेड नोटिस सबसे इंपॉर्टेंट होता है। रेड नोटिस में सीधा arrest, arrest of a person wanted by a judicial jurisdiction, सीधा अरेस्ट ये होता है। तो रेड नोटिस सबसे इंपॉर्टेंट है, तो इस केस में रेड नोटिस ही जारी किया गया, सीधा अरेस्ट, ठीक है। In total 699 offenders were apprehended and at least one Interpol red notice had already been requested, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अच्छा, यहीं पे ही थे हम लोग। इंटरपोल के बारे में आप लोग ने जान लिया। तो पार्टिसिपेटिंग कंट्री जो हैं वो किस पे फोकस करती हैं, जो species international conventions, conventions of international trade in endangered species of wild life fauna and flora. कुछ स्पीशीज हैं जो एक्सटिंक्ट हैं, एक्सटिंक्ट होने वाली हैं या जो वल्नरेबल हैं। बहुत सारी ऐसी स्पीशीज हैं, डेढ़ सौ से ज्यादा जो एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं। तो ये इंटरनेशनल ट्रेड क्या करता है, जो एंडेंजर्ड स्पीशीज हैं, फ्लोरा और फौना दोनों, पेड़ की प्रजाति और जानवरों की प्रजातियाँ, उन सबको प्रोटेक्ट करती हैं। अब जैसे इसी प्रोग्राम के तहत मैक्सिकन लॉ एनफोर्समेंट ने एक एडल्ट फीमेल व्हाइट टाइगर, अब बताइए व्हाइट टाइगर, टाइगर की तो वैसे ही शेर कहाँ पे आपको मिलेंगे, भारत में मिलेंगे, शेर आपको सर्बिया में मिलेंगे, भारत में सबसे ज्यादा मिलते हैं आपको शेर बंगाल टाइगर्स। तो व्हाइट टाइगर, और वैसे उनकी पॉपुलेशन भी कम हो रही थी, ये तो, अ, हमने पूरा ऑपरेशन चलाया और रेस्क्यू प्रोग्राम, तब जो टाइगर कितने उनतीस सौ हैं शायद, जो सेंसस अभी टाइगर सेंसस हुआ था, तो बढ़ गई उनकी, अ, संख्या।
तो एडल्ट फीमेल व्हाइट टाइगर जो है, ये मैक्सिकन लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज ने इसको रेस्क्यू किया। एक जैगुआर को रेस्क्यू किया, लायन कब को सिनालोआ में रेस्क्यू किया गया जो कि सिर्फ 4 महीने का था। देखिए इलीगल ट्रेड हो रहा है ये। कैमरून में कस्टम ऑफिसर जो थे उन्होंने हाथी के दांत 187 रॉ एलिफेंट टस्क, हाथी के दांत, जो कि कहते हैं ना कि हाथी के दांत जो होते हैं वो बड़े महंगे बिकते हैं, 3 4 5 10 लाख, बहुत ही ज्यादा। एलिफेंट टस्क का बहुत इंपॉर्टेंट यूज होता है। तो एलिफेंट टस्क को एक सौ सत्तासी एलिफेंट टस्क को, हाथी के दांतों को कस्टम ऑफिसर्स ने सीज किया गैबॉन से। जब ट्रक गैबॉन के बॉर्डर को क्रॉस कर रही थी, एजेंसीज आई, सीज कर लिया। छप्पन हजार दो सौ मरीन प्रोडक्ट्स operation thunder के तहत सीज किए गए। क्या बात है। और देखते हैं, 1160 चिड़ियों की प्रजातियां, 15,878 प्लांट्स की प्रजातियां, KG of plants were seized during this operation. Zimbabwe में जो पुलिस है, 32 चिंपैंजीज को कांगो से ट्रांसफर किया जा रहा था, तो जिम्बाब्वे पुलिस ने यह काम को नाकाम किया। कॉन्ट्राबैंड, कॉन्ट्राबैंड क्या होता है? वो सामान जो इलीगली एक देश से दूसरे शहर लेके जाते हैं हम। तो चलिए आपकी वोकैबुलरी भी मैं बताता रहता हूं, शब्दों के मीनिंग्स क्या होते हैं। वो goods, goods that are taken into और आउट ऑफ कंट्री, एक देश से दूसरे देश इलीगली जो भी सामान लेके जाते हैं उसको कॉन्ट्राबैंड कहते हैं। तो इसमें 1.3 टन ऑफ आइवोरी आ गया, 1 टन ऑफ पैंगोलिन आ गया, 87 ट्रक लोड्स ऑफ टिम्बर आ गया, 1400 टर्टल्स आ गया, टॉर्टोइज हो गया, 6000 टर्टल्स और टॉर्टोइज एग्स हो गए और 1800 रेप्टाइल्स अभी तक इनको सीज किया जा चुका है operation thunder के तहत। अब अगर मान लीजिए ये operation thunder नहीं होता तो इतनों की तस्करी हो गई होती, आप समझ सकते हैं लॉस कितना ज्यादा होता। तो ये एक बहुत बड़ा रीजन होता है, ये जो वल्नरेबल, जो स्पीशीज वल्नरेबल एक्सटिंक्ट हो रही है, ये भी एक बहुत बड़ा रीजन है, ठीक है। अब वाइल्ड लाइफ और जो फॉरेस्ट्री क्राइम है, फोर्थ लार्जेस्ट इलीगल ट्रेड है। क्या आपको ये बात पता थी? वाइल्ड लाइफ और फॉरेस्ट्री के जितने भी क्राइम होते हैं, that is world fourth largest illegal trade और बड़ा ल्यूक्रेटिव बिजनेस है। शेर की खाल की कारपेट बनवाएंगे, मजा आ जाएगी। तो शेर की खाल की कारपेट बनवाने के लिए जो अमीर अमीर लोगों की डिमांड होती है, उसको तो सबसे पहले शेर को पकड़ना पड़ेगा, उसको मारना पड़ेगा, उसकी स्किन उतारनी पड़ेगी, यही होता है। अब ये थ्रेट है एनवायरमेंटल के लिए और सोसाइटी के लिए भी, पब्लिक हेल्थ और ग्लोबल इकोनॉमिक्स के लिए भी। ये इंटरपोल के सेक्रेटरी जनरल जुरेन स्टॉक ने बोला है। अब आप खुद सोचिए, ये इतना ब्रेव ऑपरेशन है, इतना आसानी से हो जाएगा आपको लगता है? ये ऑर्गेनाइज्ड क्राइम है बेटा। ऑर्गेनाइज्ड क्राइम में बहुत भयानक ऑर्गेनाइजेशंस इन्वॉल्व होती हैं, इनके ऊपर बहुत अटैक होते हैं, कई बार तो जानें चली जाती हैं। तो ये जो फील्ड ऑफिसर्स होते हैं ना, ये बड़े जान पे खेल के ये सारे ऑपरेशंस को बेटा ये ये गली कूचे के क्राइम नहीं है, ये वो क्राइम है ना जिससे आप अरबों रुपए कमाते हैं। तो अरबों रुपए लगे हुए हैं, अगर एक ट्रक को सीज किया तो करोड़ों रुपए गए, जैसे रेड SANDALWOOD सीज किया ना तो करोड़ों गए। तो समझ लो इन ऑफिसर्स को ढूंढ ढूंढ के मारा जाता है, इनके ऊपर अटैक किया जाता है। लगातार पोचर्स, क्राइम सिंडिकेट्स इनके ऊपर अटैक करते रहते हैं। इसी ऑपरेशन के तहत जो 5 पुलिस ऑफिसर, 3 फॉरेस्ट्री ऑफिसर जो थे इन नॉर्थ मैसेडोनिया, इनके ऊपर अटैक किया और 2 तो सीरियसली इंजर्ड हो गए थे। Operation Thunder की बात करें तो that is fourth in a series of thunder operations. 2017 से याद रखिएगा फेजेस में लॉन्च किए जाते हैं, जैसे एक महीना, एक महीना, एक महीना, एक महीना अभी लॉन्च करना, एक महीना तब लॉन्च करना, बताया नहीं जाता है। बताएंगे तो तब तो फिर पता ही चल जाएगा ना सबको। तो 2017 से operation thunder चलाए जा रहे हैं और ये फोर्थ है जो कि सितंबर से अक्टूबर तक एक महीने तक चला। ये लेक्चर था। अब जाने से पहले मेरा टेलीग्राम चैनल है, आप इस ओरिजिनल चैनल को सब्सक्राइब करें। अभी 1150 सब्सक्राइबर हैं, तो यही मेरा ओरिजिनल है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। इधर से सिद्धांत अग्निहोत्री साइनिंग।